गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं वितुल शर्मा आप सभी का study IQ के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। भाई जो आज हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो Puzzle Test का सेकंड पार्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट ही रहेंगी इसमें। धीरे धीरे इसमें लेवल बहुत टफ लेवल तक जाऊंगा। तो अभी तो लास्ट क्लास में जैसे बिल्कुल बेसिक कराया था, आज थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, नेक्स्ट क्लास में और ज़्यादा टफ होगा, तो चीज़ें बदलती चली जाएंगी। तो हर टाइप के क्वेश्चन मैं आपको करा दूंगा, लेकिन आप लोग बड़े ध्यान से सीखते जाइएगा, समझते जाइएगा। क्लियर है? तो चलिए भाई, हाँ शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। जो क्वेश्चन है आज का पहला, तो देखिए क्या है, समझिए। हाँ भाई, डेली बेसिस पर क्लासेस होती हैं, मैं डेली ही क्लास लेता हूं, कोई ऐसा नहीं है। सात से आठ आपका मैथ्स होता है, आठ से नौ Reasoning होता है, वो डेली क्लास होती है। ऐसे नहीं है कि हम स्किप करते हैं, डेली क्लासेस होते भी, ठीक है। हाँ, कल क्या था, कल एक्चुअली क्या था, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम थी जिसके कारण हम क्लास नहीं ले पाए थे, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व करा दी गई है। हम्म। हम्म। चलिए भाई, <clears throat> paper pen लेके बैठना भाई। हाँ, अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, जरा सॉल्व करके देखना भी क्या है। चलिए शुरू हो जाए। मैं अभी कहां तक लिख सकता हूं। हम्म, चलिए शुरू करते हैं भाई। इस क्वेश्चन को पढ़ो, कहना क्या चाहता है भाई, कहना क्या चाहता है ये देखिए भाई। उसने कहा भाई छह फ्रेंड है, P Q R S T and U, ये कहा are member of a club, एक क्लब के मेंबर हैं और प्ले डिफरेंट गेम, अलग अलग गेम को वो खेलते हैं भाई, football, cricket, tennis, basketball, badminton और वॉलीबॉल, ये वो गेम, ये वो गेम है जो वो खेलते हैं, ठीक है। अब इसने कहा T who is taller than P and S plays tennis. अब देखो कहीं पर भी बात को ध्यान समझना, अब जो मैं बताना चाहता हूं, कहीं पर भी हाइट के बारे में बात करें या रैंक के बारे में, रैंक का मीनिंग है जैसे उसके हाईएस्ट नंबर आए हैं, उसके लीस्ट नंबर आए, कहीं पर भी ऐसा हो, या फिर आप फ्लोर वाला क्वेश्चन हो भी, ठीक है ना, कि ये फर्स्ट फ्लोर में रहता है, सेकंड फ्लोर में रहता है, या मंथ वाले हो या डेज वाले क्वेश्चन हो, कभी भी ऐसी चीजें आए तो इनमें सबसे पहले वो चीज लिख लो। यदि हाइट वाला है, सीक्वेंस है, कहीं ना कहीं रैंक दे रहा है तो वन टू थ्री फोर ऐसे दो लिख लो। फ्लोर वाला है तो फ्लोर नंबर डाल लीजिए, मंथ वाला है तो मंथ लिख लीजिए। तो ये चीजें सबसे पहले किया करो। अब यदि ये काम पहले कर लोगे तो आसान हो जाएगा। अब देखो सबसे पहले मैं यही काम करता हूं। देखो इसने कहा T who is the taller than P and S plays tennis, तो ऐसा कुछ लिख लेता हूं मैं। मैंने वन टू थ्री, कितने लोग थे भाई, छह है ना, फोर फाइव सिक्स। तो पहला ही काम मैंने क्या किया, नंबरिंग डाल दी। अब ये नंबरिंग बता क्या रही है कि जो पहला नंबर है इसका मीनिंग है सबसे लंबा जो है, दूसरा नंबर उससे छोटा, तीसरा नंबर उससे छोटा, छठा नंबर क्या है, छठे नंबर का मीनिंग है कि जो सबसे छोटा है, इसका मीनिंग ये है। अब उसने कहा T who is taller than P and S plays tennis. अब देखो कहीं अभी तो इसको प्लेस तो कर नहीं सकते कि कौन सी पोजीशन पर है, लेकिन लिख लेते हैं। हमने क्या कहा, हमसे ये कहा कि टी जो है वो किससे लंबा है भाई, पी से भी और एस से भी। अब देखो इनकी सीक्वेंस तो पता नहीं था कि पी और एस में बड़ा कौन है, लेकिन टी सबसे इन दोनों में लंबा है। T is taller than P and S, तो टी पी और एस से लंबा है, तो टी को ऊपर लिख लिया। और टी क्या खेलता है भाई, टेनिस खेलता है। टी क्या खेलता है भाई, टेनिस खेलता है, पक्का। अब उसने कहा the tallest among them, tallest among them का मीनिंग जो सबसे लंबा है, the tallest among them plays basketball, जो सबसे लंबा है वो बास्केटबॉल खेलता है। इसका मीनिंग जो पहली पोजीशन, it mean जो सबसे लंबा है वन वाला, ये क्या खेलता है भाई, बास्केटबॉल। ये क्या खेलता है भाई, बास्केटबॉल खेलता है। अब इसने आगे क्या लिखा, द शॉर्टेस्ट अमंग देम, जो सबसे छोटा है, the shortest among them plays volleyball, जो सबसे छोटा है वो वॉलीबॉल खेलता है। ये क्या खेलता है भाई, वॉलीबॉल खेलता है। ये बात समझ में आती है, जो सबसे छोटा है वो वॉलीबॉल, जो सबसे लंबा है वो बास्केटबॉल। फिर इसने कहा, इसने आगे कहा Q and S neither play volleyball nor basketball. उसने कहा क्यू और एस ना तो वॉलीबॉल खेलते हैं ना भी बास्केटबॉल, तो इसका मीनिंग यहां पर क्यू और एस यहां नहीं आ सकते और क्यू एस यहां भी नहीं आ सकते। It means Q S में से कोई सबसे लंबा भी नहीं है और कोई सबसे छोटा भी नहीं है। ये बात समझ में आ। उसने कहा आर प्लेज वॉलीबॉल, आर जो है वो वॉलीबॉल खेलता है। जब आर वॉलीबॉल खेलता है तो यहां पता चल गया भाई यहां क्या आएगा, यहां पर आएगा भाई आर, जो सबसे छोटा है वो आर है। सबसे छोटा कौन है भाई, आर। फिर इसने कहा T is between Q who play football, T is between Q who play football and P in order of height. जो टी है वो किसके बीच में है, टी जो है किसके, क्यू और पी के बीच में है। तो इसका मीनिंग सिंपल सी बात ये हो गई, टी यहां, ये क्यू और ये पी और फिर है भाई एस, ऐसा ही कुछ है पक्का। और क्यू, क्यू क्या खेलता है भाई, फुटबॉल खेलता है। ये आ गया भाई हमारा फुटबॉल, ये क्या खेलता है भाई, फुटबॉल खेलता है पक्का। तो देखो इसने हमसे क्या कहा, टी जो है T is between Q and P in order of height कहा, तो ये ऑर्डर हो गया, इन तीनों की हाइट का ऑर्डर हो गया। लेकिन टी पी और एस दोनों से लंबा था तो एस इसका मीनिंग उससे भी छोटा हो गया, पी से छोटा हो गया। ये बात समझ में आती है। अब एक बात बताओ भाई, सबके सब और कोई भी कंडीशन है? हाँ एक और कंडीशन है, हम्म नहीं नहीं सारी कंडीशन हो गया। चलिए अब देखो इनको अरेंज करते हैं। पहले एक बात बताओ, समझने की कोशिश करना, ये जो चार मैंने लिखे इन चारों में सबसे जो लंबा है, ये हाइट के अकॉर्डिंग अरेंज हुई है ना, क्यू उससे छोटा टी, उससे छोटा पी, फिर एस, इन चारों में सबसे लंबा कौन है? क्यू है। और क्यू क्या खेलता है भाई? फुटबॉल। और क्यू वैसे भी यहां तो आ ही नहीं सकता, तो इस पर तो हटा दो, यहां तो क्यू आ ही नहीं सकता था। अब ये है कितने भाई? चार, एक दो तीन चार, तो अरेंज कर दो क्यू टी पी और एस, आगे अरेंज कर दिया। एक नाम बचा है भाई यू, तो यू यहां आ गया भाई, यू यहां पर आ गया। यू क्या खेलेगा? सिंपल सी बात है, बास्केटबॉल खेलेगा। अब क्यू के बारे में उसने कहा था भाई फुटबॉल खेल रहा है भाई, क्यू फुटबॉल खेल रहा है, ठीक है। फिर टी के बारे में टेनिस उसने बताया था भाई, टी टेनिस खेलता है। और अब रही बात पी और एस की, अब ये देखो दो बचे हैं और दो ही गेम बचे हैं, एक तो क्रिकेट बचा है भाई और दूसरा क्या बचा है भाई? बैडमिंटन बचा है। क्रिकेट और बैडमिंटन, ये तो दो गेम बचे हैं, तो ये दो गेम बचे हैं और दो ही आदमी बचे हैं, तो इसका मीनिंग क्या हम डिसाइड कर पाएंगे कौन सा कौन सा गेम खेल रहा है? नहीं कर पाएंगे। तो क्रिकेट और ये बैडमिंटन, तो या तो ये क्रिकेट खेलेगा या फिर क्या खेलेगा भाई? बैडमिंटन खेलेगा। तो क्रिकेट या फिर बैडमिंटन, तो यहां पर इधर और का केस आ जाएगा, तो क्रिकेट या फिर बैडमिंटन। बहुत बढ़िया, जिसने कर दिया बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया, क्लियर है बेटा। ये जो क्वेश्चन होंगे इससे एक एक नहीं आता, इससे कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं फिर, हाँ, और इसको स्पीड से करना है। चलिए अब देखो इसका पहला क्वेश्चन क्या है, जरा देखिए अभी इसमें क्वेश्चन क्या क्या पूछे हैं वहां पर देखिए। भाई देखो सॉल्व तो हो गया ना, समझ में आ गया। हाँ भाई ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जिनका यही आया, बिल्कुल सेम यही है, ऐसे कितने अभी? हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए अब जरा देखो इसका क्वेश्चन क्या है। Who among them is the taller than R but shorter than P। भाई उसने कहा ऐसा कौन है जो आर से तो लंबा है लेकिन पी से छोटा है, आर से लंबा है पी से छोटा है, तो आंसर क्या देंगे भाई? भाई आर से लंबा पी से छोटा तो वो कौन है? एस है, तो right answer is S. Right answer is S. बहुत बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। दूसरा क्या है, दूसरा क्या है, उसने कहा who will be the at the third position if they are arranged in the descending order of their height. यदि मैं इनको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करूं तो थर्ड पोजीशन पर कौन आएगा? अब ये देखो बेटा one number, two number, three number, ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में ही तो है, डिसेंडिंग ऑर्डर में ही तो है, तो थर्ड पोजीशन पर कौन है? टी है, तो right answer is T. Right answer is T. Next का देखिए अभी, नेक्स्ट का हाँ, उसने नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है कि यदि मैं इनको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करता हूं तो डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने पर थर्ड पोजीशन पर कौन आएगा? डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने पर थर्ड पोजीशन पर कौन आएगा? हाँ, who will be the third place if they are arranged in the descending order of their height. यदि हाइट के अकॉर्डिंग यदि मैं इनको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करता हूं तो थर्ड पोजीशन पर कौन आएगा? भाई ये डिसेंडिंग ऑर्डर ये नहीं है, यहां से नहीं, सबसे लंबा कौन था? ये वाला था। बात को ध्यान समझो, वन का मीनिंग था जो सबसे लंबा, मैंने ये शुरुआत में ही बता दिया था। फिर देखो थर्ड पोजीशन पर कौन है? ये रहा टी, तो टी इज द आंसर। ठीक है, जिसका आंसर टी है बिल्कुल सही है। हाँ, टी इज द आंसर, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए अगला देखो, अगला क्या लिखा है? उसने कहा which of the following statement is not true. कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो नॉट ट्रू है? नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? उसने ये कहा है कि भाई which of the following statement is not true, कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो ट्रू नहीं है, इट मीन सत्य नहीं है। बताइए, पहला बताओ भाई क्या है? P is shorter than R, P is shorter than R, पहला तो पहले ये गलत है भाई। P is shorter than R, P R से छोटा नहीं भाई, ये तो P तो R से लंबा है अभी। तो पहला ही स्टेटमेंट क्या है इसका? रॉन्ग है। पहला ही स्टेटमेंट इसका क्या है? रॉन्ग है। तो ऑप्शन नंबर वन इज करेक्ट। हाँ बिल्कुल सही कहा, ऑप्शन नंबर वन इज करेक्ट। चलिए अगला देखते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्या है उसको जरा समझो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देखो। उसने कहा व्हाट डज एस प्ले, उसने क्या कहा कि व्हाट डज एस प्ले, एस क्या गेम खेलता है ये आपको बताना है। व्हाट डज एस प्ले, एस क्या गेम खेलता है ये आपको बताना है। क्लियर, एस क्या गेम खेलता है। चलिए एक बात सोचो, एस क्या गेम खेलता है इसके लिए हमें बताना है। तो एस का गेम देखो भाई क्या है, एस का गेम है या तो क्रिकेट है या फिर क्या है बैडमिंटन। भाई उसने क्या कहा, इधर क्रिकेट और बैडमिंटन। भाई एस क्या गेम खेलता है, या तो क्रिकेट खेलता है या फिर बैडमिंटन। एस के बारे में एस क्या खेलता है, या तो क्रिकेट क्या खेलता है या फिर बैडमिंटन। तो ऑप्शन क्या आएगा, ऑप्शन नंबर थ्री, इधर क्रिकेट और बैडमिंटन। बिल्कुल सही है भाई, इधर क्रिकेट और बैडमिंटन, बहुत बहुत बढ़िया भाई, वेरी गुड, ये बात हुई ना, इधर क्रिकेट और बैडमिंटन। चलिए नेक्स्ट देखिए भाई, नेक्स्ट क्या है, समझ में आ गया भाई। Option number three is the right answer, option number three is the right answer, इधर क्रिकेट और बैडमिंटन। चलिए अगला क्वेश्चन फिर आ जाता है। अगला क्वेश्चन बहुत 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 अच्छा है भाई, बहुत बढ़िया है, जरा उसको समझने की कोशिश करना, हम्म, उसको समझने की कोशिश करना। अगला देखिए, हो जाएगा, इधर तक कर सकता हूं मैं तो। चलिए देखिए भाई, अब थोड़ा सा क्वेश्चन और बड़ा हो गया। हम्म, ठीक है, हम्म, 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 चलिए भाई, हम्म, शुरू करें। देखिए जरा, हम्म, देखिए अगला क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन भाई आपको टाइम तो लगता ही है भाई, लेकिन ये एक क्वेश्चन तो आता नहीं, सिंपल सी बात है, पाँच क्वेश्चन आते हैं, पाँच क्वेश्चन आते हैं। देखो यहाँ पर यदि आपको इनको जल्दी करना है ना, तो दो तीन चीजें आपको अपनी स्पीड तो बढ़ानी होगी। हाँ, दो तीन चीजें क्या क्या करनी है। एक तो पढ़ने की स्पीड, क्वेश्चन को समझने की स्पीड दो हो गई, पढ़ने की स्पीड, क्वेश्चन को समझने की स्पीड और लिखना भी फटाफट है। ये दो तीन चीज बढ़ाओगे ऑटोमेटिक आ जाएगा। और इतना जितना ज्यादा इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे उतना आप हैबिचुअल हो जाओगे क्वेश्चन को जल्दी समझने के, कि ये क्या कह सकता है, किस तरह से क्वेश्चन हो सकता है, ये पूछने के, ठीक है ना। चलो अब देखो फटाफट पढ़ते हैं इसमें क्या लिखा है। इसने कहा देयर आर सेवन स्टूडेंट, कितने स्टूडेंट है भाई, सात। Clear, A B C D E F and G in a class, एक क्लास में सात स्टूडेंट है। Each of them has different favourite subject, सभी का अलग अलग फेवरेट सब्जेक्ट है। क्या क्या है भाई, English, math, physics, chemistry, biology, sociology और फिलोसफी, ये सब इनके अलग अलग फेवरेट सब्जेक्ट हैं। अब इसने कहा each of the student secure different marks, हर किसी स्टूडेंट के अलग अलग मार्क्स आए हैं। अब देखो अगली लाइन में क्या बोला, C has secured second highest marks, C के सेकंड हाईएस्ट आए। अब देखो कहीं ना कहीं वो पोजीशन बताना शुरू कर दिया ना, C has secured second highest marks. हाँ हाँ, देखिए भैया सिंपल सी बात ये है कि आपको बस इतना काम करना है, जब भी ऐसी पोजीशन वाले क्वेश्चन आए तो सबसे पहले यही लिखो, वन two three four five six seven, ठीक है ना, ये बात समझ में आया। सी है सिक्योर्ड सेकंड हाईएस्ट मार्क्स, तो सी के सेकंड हाईएस्ट मार्क्स हैं। ध्यान से देखिए भाई, सी के जो है वो सेकंड हाईएस्ट मार्क्स है, तो इसका मीनिंग सी दू-, क्लास में दूसरे नंबर पर है। सी क्लास में क्या है, दूसरे नंबर पर है। अब इसने लिखा क्या है, neither English nor mathematics is his favourite subject. ना तो इंग्लिश और ना ही मैथ इसका फेवरेट सब्जेक्ट है। ना तो इंग्लिश ना ही मैथ इसका क्या है, फेवरेट सब्जेक्ट है। देखो मैं कैसे लिख रहा हूं, मैंने सबसे पहले नंबरिंग डाली जिससे कि मेरे लिए सोचना ही नहीं पड़े भाई किसको कहाँ अरेंज करना है। उसने कहा सी के सेकंड हाईएस्ट मार्क्स आए हैं तो क्लास में दूसरे नंबर पर हो गया। ना तो इंग्लिश ना ही मैथ उसका फेवरेट सब्जेक्ट है। आगे, आगे उसने क्या लिखा, E secure the least marks, E के सबसे कम नंबर आए, तो ई कौन सी पोजीशन पर आ जाएगा भाई, सातवीं पोजीशन पर ई के सबसे कम नंबर आए हैं। E secure the least marks and neither sociology nor math is his favourite subject. ना तो सोशियोलॉजी और ना ही मैथ इसका फेवरेट सब्जेक्ट है, तो यहां से इसको कैंसिल कर दो। क्लियर है? देखो जैसे मैं लिखता जा रहा हूं ऐसे लिखते जाओ। फिर उसने कहा the favourite subject of D is physics, D का फेवरेट सब्जेक्ट फिजिक्स है। अब इस बात को कहीं पर लिख लो भाई, डी का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, फिजिक्स है। लिख लिया भाई, डी का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, फिजिक्स। समझ में आता है। अब इसने कहा and secure more than mark B and G but less than A. D जो है वो बी और जी से तो ज्यादा लेकिन ए से कम मार्क्स लाता है। डी जो है वो बी और जी से ज्यादा एंड ए से क्या भी कम लाता है। ए डी के जो मार्क्स हैं वो बी और जी से ज्यादा है लेकिन ए से क्या है, कम है। देखो भाई ध्यान से इस बात को ध्यान समझो, डी के जो मार्क्स हैं वो बी और जी से ज्यादा, यहाँ पर हाँ, डी के मार्क्स बी और जी से ज्यादा है लेकिन किससे कम है, ए से कम है। ऐसे ही तो कुछ कहा, पक्का इतनी बात तो समझ में आती है। अब इसने कहा the favourite subject of B is biology. B का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है भाई, बायो है। बी का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है भाई, बायो। बी का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, बायो है। बी का फेवरेट सब्जेक्ट क्या कहा भी, bio. And his marks are more than E but less than G. B के मार्क्स जो है वो जी से कम है लेकिन ई से ज्यादा है। जी से कम है और ई से क्या है, ज्यादा है, ऐसा कुछ उसने कहा है। देखो इसने क्या कहा, डी के मार्क्स बी और जी से ज्यादा थे, ए से कम थे, लेकिन उसने फिर आगे क्या कहा, बी का फेवरेट सब्जेक्ट है बायो और बी के जो मार्क्स है वो ई से ज्यादा लेकिन जी से क्या है, कम है। बी के मार्क्स जो है वो ई से ज्यादा लेकिन जी से क्या है, कम है। ये बात समझ में आती है। अब इसने आगे लिखा क्या है, हाँ, the favourite subject of A is philosophy. A का जो फेवरेट सब्जेक्ट है वो क्या है, फिलोसफी है।
ए का जो फेवरेट सब्जेक्ट क्या है वो फिलोसफी है। ए का जो फेवरेट सब्जेक्ट क्या है बेटा वो फिलोसफी है। और उसने कहा the student whose favourite subject is chemistry got the highest marks. और उसने कहा जिसके सबसे ज्यादा नंबर है उसका फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, केमिस्ट्री है। अब एक बात समझो, ये वाली जो सीक्वेंस है इस पर ध्यान दो। ये यहां से देखो सीक्वेंस क्या बन के आई थी, ए डी जी बी और ई। इसने ये कहा ना, ये वाली सीक्वेंस हमारी। और ए का क्या था भाई, फिलोसफी, ठीक है, और बी का था क्या, बायो, ठीक है, इतना हमें कहा था। अब एक बात सुनो भाई, इतना तो इतना ही तो हमसे कहा है, हम्म, क्लियर। अब एक बात बताओ, इस सीक्वेंस को यदि आप ध्यान से देखते हैं, इनमें सबसे ज्यादा नंबर किसके हैं, इनमें सबसे ज्यादा नंबर दिखाई दे रहे हैं मुझे ए के। और ए का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, फिलोसफी। तो क्या मैं ए को यहां रख सकता हूं? नहीं रख सकता। ए यहां तो आ नहीं सकता, यहां सी आ गया, तो बची यही पोजीशन। तो ई से ज्यादा नंबर बी के, बी से ज्यादा जी के, जी से ज्यादा डी के, डी से ज्यादा ए के। तो ये सीक्वेंस इनके साफ साफ पता चल गई। ए यहां आ गया, डी यहां आया, जी यहां आ गया और बी यहां आ गया। और बचा कौन है भाई, एक नाम बचा होगा, देखो एक नाम बचा है बेटा हमारे पास एफ, ये आया। और ए का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है भाई, फिलोसफी, ठीक है, क्लियर। डी का, बी का क्या है, बी का है बायो, और डी का उसने हमें बता दिया था, डी का फेवरेट सब्जेक्ट क्या था, फिजिक्स, उसने पहले ही हमें बता दिया। डी का फेवरेट सब्जेक्ट क्या था, फिजिक्स। अब सुनिए भाई, मेन चीज अब यहां से छोटा सा बचा कौन है, एक तो जी बचा है, जी बचा है, ई बच, सॉरी जी का फेवरेट सब्जेक्ट बताना है, ई का बताना है और सी का, अभी इनका नहीं पता था। अब मैंने आपको लास्ट क्लास में भी एक चीज सिखाई थी, आप बस क्या कीजिए, जिनके ऊपर सबसे ज्यादा क्रॉस लगे हैं उनको टारगेट करो, जिनके ऊपर सबसे ज्यादा क्रॉस लगे हैं। यहां पर देखो सोशियोलॉजी और मैथ्स के ऊपर है, यहां इंग्लिश और मैथ्स, मैथ्स दोनों जगह कॉमन आ रहा है ना, तो मैथ्स के ऊपर यहां भी क्रॉस लगा है, यहां भी क्रॉस लगा है, तो इसका मीनिंग मैथ्स ना तो यहां और ना ही यहां, तो इसका मीनिंग ये हुआ कि मैथ्स जो आएगा वो यहां आएगा, मैथ के पास यही ऑप्शन रहा, मैथ यहाँ आ गया। अब रही बात इंग्लिश और सोशियोलॉजी, अब यहाँ सोशियोलॉजी है, यहाँ इंग्लिश है, इनको आपस में इंटरचेंज कर दो। यहाँ सोशियोलॉजी नहीं आ सकता तो कहाँ आएगा, यहाँ आएगा, ठीक है, और वहां इंग्लिश नहीं आ सकता तो इंग्लिश यहाँ आएगा, तो बन गया भाई। हाँ भाई, आप लोगों में से ऐसे कितने हैं जिन्होंने कर दिया था, क्लियर है? आप लोगों में से कितने ऐसे हैं जिन्होंने कर दिया था? हाँ। आप लोगों में से ऐसे कितने हैं भाई, फटाफट जवाब दीजिए। आप लोगों में से ऐसे कितने हैं जिन्होंने ये कर दिया था? बिल्कुल सही है। और जो जिनका आंसर भी बिल्कुल यही आया, सेम आया है भाई, ये बताइए आप में से ऐसे कितने हैं जिनका बिल्कुल सेम आया अभी?
बहुत बढ़िया पलक, बहुत बढ़िया। हम्म। शैलेश, कीर्ति, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हम्म। हाँ, हम्म, बहुत अच्छे भी, जिनका सेम यही था भी, बहुत अच्छे भी। हम्म। आशीष, रिचा, सरफराज, बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छे। हम्म, इतनी बात समझ में आती है? हाँ, मिहिर समझ में आया भाई? हम्म, चलिए अगला देखते हैं भाई यहाँ से। हाँ बहुत अच्छे भाई संजय, वेरी गुड। हाँ अब देखो, अब ये तो ये बन तो गया, अब इनके फटाफट आंसर देते हैं, आंसर देते हैं अभी क्या क्या है। पहला क्वेश्चन इसका क्या है, क्या पूछा है जरा उसको देखो। उसने कहा भाई chemistry is the favourite subject of, chemistry किसका फेवरेट सब्जेक्ट है? केमिस्ट्री किसका फेवरेट सब्जेक्ट है? देखो पहला क्वेश्चन हमारा ये है कि केमिस्ट्री किसका फेवरेट सब्जेक्ट है। Chemistry is the favourite subject of, chemistry किसका दिखाई दे रहा है भाई? एफ का। तो केमिस्ट्री किसका फेवरेट सब्जेक्ट है भाई? एफ का। बहुत बहुत बढ़िया। केमिस्ट्री किसका फेवरेट सब्जेक्ट है भाई? एफ का। क्लियर है? केमिस्ट्री किसका भाई? एफ का फेवरेट सब्जेक्ट है। क्लियर है ये बात? पक्का? डाउट तो नहीं है? चलिए अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्या है अभी? इसमें लिखा है which is the favourite subject of E. E का जो फेवरेट सब्जेक्ट क्या है? ई का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है? इंग्लिश। ई का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है भाई? इंग्लिश है। ई का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है भाई? इंग्लिश है। ई का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है? इंग्लिश। बहुत बढ़िया। हम्म। ई का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है? इंग्लिश है। देखें, which is the favourite subject of E, E का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है? इंग्लिश है। पक्का। चलिए अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्या है? अगला इसने कहा when all the seven student are arranged according to their marks in descending order, यदि सभी को मैं डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर देता हूं, what is the position of A from the top? A की पोजीशन टॉप से क्या होगी? What is the position of A from the top? A की पोजीशन टॉप से क्या होगी, ये आपसे पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्या है? इसने कहा यदि मैं सभी को सातों को अरेंज कर दूं, कैसे डिसेंडिंग ऑर्डर में घटते हुए क्रम में रखा जाए, तो ए की टॉप से पोजीशन क्या है? भाई दिख रहा है ना, डिसेंडिंग ऑर्डर ही है ये, तो डिसेंडिंग ऑर्डर है तो कौन सी पोजीशन है? थर्ड पोजीशन है। तो कौन सी पोजीशन पर है भाई? थर्ड पोजीशन पर है। क्या ये बात समझ में आती है? हाँ, कौन सी? थर्ड पोजीशन है। क्लियर है? चलिए अगला देखो। इसके बाद उसने कहा है, अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि what is the favourite subject of G. अगला क्वेश्चन ये है what is the favourite subject of G, G का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है? What is the favourite subject of G, G का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, ये आपको बताना है। हाँ, what is the favourite subject of G, G का फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, जरा इसका जवाब दो भाई। जी का फेवरेट सब्जेक्ट हमें दिखाई दे रहा है क्या? मैथ्स। तो आंसर क्या बनेगा भाई? मैथ। बहुत बढ़िया। हम्म।
हाँ, क्या फेवरेट सब्जेक्ट है भाई? मैथ्स उसका फेवरेट सब्जेक्ट है। सेकंड ऑप्शन सही है, बिल्कुल बढ़िया, बहुत अच्छे भाई। अब अगला देखो, who got the second least marks. Second least marks किसके आए हैं? सेकंड लीस्ट समझते हो ना, सेकंड लीस्ट मार्क्स किसके आए हैं ये आपको बताना है। देखो सेकंड लीस्ट का मीनिंग है जो सबसे कम है उससे जस्ट ऊपर वाला, तो सबसे कम तो ई के थे, उससे जस्ट ऊपर किसके हैं? बी के। तो सब सेकंड लीस्ट मार्क्स किसके हैं भाई? बी के सेकंड लीस्ट मार्क्स हैं। Who got the second least marks, तो सेकंड लीस्ट मार्क्स किसके हैं? बी के सेकंड लीस्ट मार्क्स हैं। क्या ये बातें समझ में आती हैं? पक्का डाउट तो नहीं है, कंफर्म है? हम्म, समझ में आया ना? हम्म, चलिए बहुत बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड जी, जिसका ये सही था बहुत बढ़िया। हाँ ये बात हुई ना, बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उसको समझिए भी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्या है अभी थोड़ा सा और हम्म, बड़ा क्वेश्चन है, इसके लिए स्पेस और कम हो गया अभी, थोड़ा सा स्पेस, कोई बात नहीं, थोड़े के लिए थोड़ा, क्योंकि मेरे लिए लिखने के लिए भी तो जगह चाहिए ना। हम्म भाई थोड़ा सा टाइम से आप लोग जुड़ जाया करें, ठीक है ना, टाइम से आप जुड़ जाया करें भी। बहुत अच्छे भी। हम्म चलिए देखिए जरा क्वेश्चन को आप समझिए भी क्या है। इसने लिखा क्या है भाई, सात मेंबर है H I J K L M और एन, वर्किंग डिफरेंट सिटीज। वो सिटी कौन कौन से है भाई? अहमदाबाद, ठीक है ना, बेंगलोर, फिर चेन्नई, हैदराबाद, कोलकाता, ठीक है, दिल्ली और मुंबई, ठीक है। ये इन्होंने कहा भी ये वो सिटी है जहां वो क्या करते हैं, वर्क करते हैं। नाम क्या क्या है भाई इनके जो काम करते हैं वो है एच आई जे के एल और एम और एन, ये वो नाम है भाई, H I J K L M और एन, ये नाम है। अब इसने क्या कहा कि भाई इनकी अलग-अलग मदर टंग है भाई, डिफरेंट डिफरेंट मदर टंग है। वो क्या क्या है भाई? तमिल, कन्नड़, तेलुगु और हिंदी, मराठी, पंजाबी, बांग्ला, ये इनकी मदर टंग है। क्लियर है? अब आपको करना क्या है, अब यहां से कंडीशन शुरू हो जाती है। भाई ये मैंने लिख ली, एक सिटी लिख ली है, उनकी मदर टंग लिख ली, जिसका कंफर्म होता जाएगा वो मैं यहां लिखता जाऊंगा और यहां से कैंसिल आउट करता चला जाऊंगा। ऐसा क्वेश्चन मैंने पहले भी कराया है, जरा उस पर ध्यान देना। देखो तरीका देखना भाई, यहां से तरीका समझना। इसने कहा J works in Bangalore, J Bangalore में काम करता है, तो बैंगलोर यहां लिख लिया। अब मुझे बैंगलोर तो कंफर्म हो गया ना, J works in Bangalore, J Bangalore में काम करता है तो कंफर्म हो गया, तो यहां से बैंगलोर को कैंसिल आउट कर दो। J works in Bangalore and his mother tongue is not Tamil और मराठी। ना तो इसकी मदर टंग तमिल है और ना ही मराठी है, ना तो तमिल है और ना ही क्या है मराठी। ऐसा मैंने लिखा, लेकिन यहां क्रॉस लगा दिया, ठीक है। आगे इसने कहा K's mother tongue is Punjabi, के की मदर टंग क्या है अभी पंजाबी, पक्का पता चल गया अभी, यहां से ये कैंसिल आउट। के की मदर टंग क्या है अभी पंजाबी है। And he works in Ahmedabad, और ये अहमदाबाद में काम करता है, ये अहमदाबाद में काम करता है, यहां से ये कैंसिल आउट, ये अहमदाबाद में काम करता है। फिर आगे से लिखा है L and M do not work in Chennai, L और एम चेन्नई में काम नहीं करते हैं, एल और एम चेन्नई में काम नहीं करते हैं। हमने लिख लिया भाई, यहां दोनों जगह चेन्नई नहीं आएगा। L and M do not work in Chennai and none of them has Marathi, Marathi mother tongue, और दोनों में से किसी की भी मराठी मदर टंग नहीं है, तो मराठी यहां भी नहीं आएगी और यहां भी नहीं आएगी, दोनों जगह मराठी नहीं आ सकती। मराठी यहां पर भी नहीं आएगा और मराठी यहां पर भी नहीं आएगी। क्लियर है? फिर आगे से लिखा है I works in Hyderabad, I Hyderabad में काम करता है, ये कंफर्म हो गया, आई हैदराबाद में, तो यहां से Hyderabad cancel. I works in Hyderabad and his mother tongue is Telugu, इसकी मदर टंग क्या है अभी तेलुगु है, तो यहां से तेलुगु कैंसिल। क्लियर है? I works in Hyderabad and is his mother tongue is Telugu. The one who works in Delhi, जो दिल्ली में काम करता है, हैज बांग्ला मदर टंग, जो दिल्ली में काम करता है उसकी मदर टंग क्या है बांग्ला है। ये कॉम्बिनेशन हमें याद रखना है। जो दिल्ली में काम करता है उसकी मदर टंग क्या है भाई बांग्ला है। जो दिल्ली में काम करता है उसकी मदर टंग क्या है भाई बांग्ला है। फिर उसने आगे क्या लिखा, N works in Mumbai, N Mumbai में काम करता है, एन मुंबई में काम करता है और his mother tongue is Hindi, उसकी मदर टंग क्या है भाई? हिंदी। ये हिंदी कंफर्म हो गया, तो यहां से हिंदी कैंसिल आउट हो गया। अब इसने कहा L does not work in Kolkata, L Kolkata में काम नहीं करता है, एल कोलकाता में काम नहीं करता, यहां पर कोलकाता भी नहीं आएगा, L does not work in Kolkata. Clear है? अब ये जो सारी कहानी तो हमने लिख ली है, अब यहां से थोड़ा टारगेट करना शुरू करो। देखो अब अब यहां से कैसे किया जाए सॉल्व, मेन चीज है इसको सॉल्व करने का तरीका। हाँ संजय बहुत बढ़िया भाई, हाँ देखिए भाई ध्यान समझिए, हाँ यहां पर देखो तरीका क्या है। अब यहां पर जैसा जैसा इसको तो आप भूल जाओ, इसका तो काम खत्म हो गया, ठीक है। अब इसको यदि मैं हटा भी देता हूं यहां से, आप समझने की कोशिश करो, ठीक है। हम्म यहां से देखो, अब इस पर टारगेट करते हैं, यहां पर टारगेट करते हैं। देखो इसने कहा मराठी यहां नहीं आ सकता, यहां नहीं आ सकता, मराठी यहां नहीं आ सकता, तो कौन सी जगह ऐसी है? मैंने आपको बताया था ना, ऐसा वर्ड चूज करो जिसके ऊपर ज्यादा क्रॉस लगे हो। यहां पर मराठी के ऊपर, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी, तीन जगह क्रॉस है ना, तो यहां सबसे ज्यादा क्रॉस मराठी के ऊपर है, तो इसका मराठी यहां नहीं आएगा, तो मराठी के पास एक ही जगह बची, ये वाली, तो मराठी यहां आ गया, कंफर्म है, मराठी का काम खत्म, ठीक है। अब रही बात, अब जो यहां पर क्रॉस लगा है वो तमिल के ऊपर लगा है, तो तमिल यहां नहीं आ सकता, इसका मीनिंग तमिल या तो यहां आएगा या यहां आएगा, अभी कंफर्म नहीं कह सकते, तो अभी छोड़ दो इसके, अभी इधर से छोड़ देते। अब इधर देखो, यहां सबसे ज्यादा क्रॉस किसके ऊपर लगे हैं? चेन्नई के ऊपर। चेन्नई यहां नहीं आ सकता, यहां नहीं आ सकता, तो आएगा चेन्नई कहां? एक ही जगह आएगा, ये रहा चेन्नई। चेन्नई कहां आएगा? यहां पर चेन्नई आ गया, तो चेन्नई का काम खत्म। अब देखो यहां और किसके ऊपर क्रॉस लगा है? कोलकाता, तो कोलकाता यहां ना आकर कहां आएगा? यहां आ गया। अब यहां पर देखो एक ही सिटी बचा है, कौन सा? दिल्ली, तो दिल्ली के लिए ये आ गया, दिल्ली यहां आ गया। अब बताइए भाई, इतनी बात समझ में आ गई। अब हमें बताए जहां दिल्ली है वहां पर कौन सी लैंग्वेज है भाई? बांग्ला है, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब देखो यहां तमिल नहीं आ सकती, तो तमिल कहां आएगी? यहां तमिल नहीं आ सकती, तो तमिल के पास ये ऑप्शन आ गया। अब हाँ तमिल यहां। अब बची एक लैंग्वेज बची है, देखो कौन सी बची है, वो बची है भाई कन्नड़, ये वाली बची है। तो सारा हो गया भाई, हाँ बहुत बढ़िया, हम्म क्लियर है पक्का? हाँ चलिए अब देखो भाई इसको चेक करो भाई, कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका बिल्कुल सही है, ये जवाब दो भाई। ऐसे कितने स्टूडेंट हैं हाँ जिनका बिल्कुल सही है? संजय ने कहा भी बिल्कुल सही है, हम्म हम्म मनोज का बिल्कुल बताओ भाई, मनोज सही है या नहीं है? हम्म आशीष, पलक बताइए भाई, कंप्लीट ना, किस किस का सही है, यस या नो में? हाँ बहुत अच्छे भाई, हाँ सही है ना, जिस जिसका सही है बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छे। हम्म। अब देखो, हाँ ये बात हुई ना, देखो ऐसे केस में बस आपको ये चीज क्रॉस यदि वहां लगा लोगे ना तो आसान हो जाएगा, आपको पता रहेगा कौन कौन बचा हुआ है और किसको हमें पहले टारगेट करना है। हाँ सही है ना, सेम है, बहुत बढ़िया। अब देखो इनके क्वेश्चन देखते हैं भाई, किस क्वेश्चन क्या है, इसने क्वेश्चन क्या कहा है उसको जरा समझो बस। बहुत अच्छे। क्वेश्चन ये कहा है, what is J's mother tongue, J की मदर टंग क्या है? जे की मदर टंग दिखाई दे रही भाई, क्या है जे की मदर टंग क्या है? देखो भाई जे की मदर टंग क्या है, हाँ जवाब दो भाई, जे की मदर टंग क्या है? क्वेश्चन आया अभी भाई, पहला क्वेश्चन ये है, हाँ what is J's mother tongue, J की मदर टंग क्या है? हाँ जे की मदर टंग है भाई क्या, कन्नड़ा, कन्नड़ वो भाषा बोलते हैं। हम्म क्या भाषा बोलते हैं भाई, कन्नड़। क्लियर है, बहुत बढ़िया भाई, बहुत अच्छे। दूसरा देखिए बेटा, दूसरा क्या है, ये समझ में आ गया ना। अब तो आंसर देने में तो कोई, मैं नहीं मानता कि आंसर आपके लिए मुश्किल होंगे, आंसर देना तो बहुत आसान है, लेकिन जो भी होता है सेम क्वेश्चन को सॉल्व करना मुश्किल हुआ करता है। ठीक है, क्वेश्चन को सॉल्व करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। हाँ चलिए अगला देखिए बेटा, अगला क्या है, who works in Chennai, Chennai में कौन काम करता है, चेन्नई में कौन काम करता है ये बताना है भाई, बताइए भाई चेन्नई में कौन काम करता है, who works in Chennai, who works in Chennai, Chennai में कौन काम करता है, फटाफट ये बताओ, चेन्नई में कौन काम करता है। हम्म हाँ चेन्नई में कौन काम करता है, देखिए बताइए, चेन्नई में काम करने वाला कौन है, एच, एच करता है, बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया। एच जो है वो चेन्नई में काम करता है। एच किसमें करता है भाई, चेन्नई में काम करता है, बिल्कुल सही है भाई, सही जवाब। अगला देखो, इसने कहा which of the following combination is correct, कौन सा कॉम्बिनेशन सही है, कौन सा कॉम्बिनेशन सही है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कहना चाहता है, विच कॉम्बिनेशन इज करेक्ट, हाँ which of the following combination is correct, कौन सा कॉम्बिनेशन बिल्कुल सही है ये आपको बताना है। देखो पहला ऑप्शन हमें दिया है मराठी एच हैदराबाद, दूसरा दिया है तमिल एम कोलकाता, मराठी आई चेन्नई, पंजाबी के दिल्ली और नन ऑफ these, ये हमें ऑप्शन दिए हैं। अब इसमें से बताओ भाई कौन सा ऑप्शन सही दिख रहा है, तमिल एम कोलकाता दिख रहा है ऐसा कुछ, तमिल एम कोलकाता, तमिल एम कोलकाता, ये वाला जो कॉम्बिनेशन है ये बिल्कुल सही है, Tamil M Kolkata is the right answer, बहुत बढ़िया। तमिल एम कोलकाता ये बिल्कुल सही है, क्लियर है। चलिए अगला देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है उसको जरा समझिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें ये कहा है who works in Delhi, Delhi में कौन काम करता है? Who works in Delhi, Delhi में कौन काम करता है? Who works in Delhi, Delhi में कौन काम करता है ये आपको बताना है। तो दिल्ली में काम करने वाला दिखाई दे रहा है अभी कौन है? दिल्ली में काम करने वाला कौन है अभी? एल है। तो right answer is L, option number three. Who works in Delhi, Delhi में कौन काम करता है? तो दिल्ली में काम करने वाला कौन है अभी? एल है, तो L is the right answer. Clear है? बहुत अच्छे, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगला देखो, नेक्स्ट उसने कहा है what is M's mother tongue, M की मदर टंग क्या है? What is M's mother tongue, M की मदर टंग क्या है? फटाफट बताइए, एम की मदर टंग क्या है, फटाफट बताइए। What is M's mother tongue, M की मदर टंग क्या है? हम्म। तो हमें जो ऑप्शन में दिया है वो पहला ऑप्शन तो दिया है भाई बांग्ला, दूसरा दिया है भाई मराठी, तीसरा दिया है तेलुगु, चौथा दिया है कांट बी डिटरमाइंड और पांचवा है नन ऑफ दीज। अब बताओ भाई। हम्म, हम्म। तो देखिए एम की मदर टंग यदि हम देखें, एम्स मदर टंग क्या है? तमिल है। तो right answer is Tamil, Tamil is the right answer. क्या आंसर है अभी? Tamil is the right answer. लेकिन तमिल तो ऑप्शन में नहीं है, तो आंसर क्या देंगे भाई? आंसर देंगे हम नन ऑफ दीज। हाँ, नन ऑफ दीज। गलती से फोर्थ मत दे देना, फोर्थ का मीनिंग है कांट बी डिटरमाइंड, ज्ञात नहीं किया जा सकता, लेकिन हमें तो पता है ना उसका, हमें पता भी एम के जो मदर टंग है वो क्या है, तमिल है, हमें ज्ञात है, कंफर्म है हमें, तो ऑप्शन नंबर फोर मत टिक कर देना। तो क्या टिक करेंगे? नन ऑफ दीज। ठीक है, तो बेटा ये था आज का सेशन। कल के सेशन में थोड़ा सा चीजें अब बदल दी जाएंगी, थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। अब तक मैंने बहुत आसान आसान चीज़ें आपको सिखाई हैं, नेक्स्ट जो क्लास होगी उसमें टफ लेवल होगा, ठीक है। और आपको जो पीडीएफ मिलेगी वही जो मेरा टेलीग्राम अकाउंट है vitul sharma study iq, इस पर आपको इनकी पीडीएफ मिलेगी। तो आप जिसने ज्वाइन नहीं किया है तो वो कर लीजिए। और याद रखो वहाँ दो अकाउंट दिखाई देंगे, उसमें जो ज्वाइन करना है जिसमें नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा है, इस, इस बात पर याद रखना है, ठीक है ना। इस बात को ध्यान रखना है भी, जब आप ज्वाइन करें तो इस बात पर थोड़ा गौर करें कि भी उसमें नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा है या नहीं है, ज़्यादा वाले में, कम वाले में नहीं, वो किसी ने फेक बनाया हुआ है, ठीक है, क्लियर। तो ये चीज़ ध्यान से समझिए, ठीक है। फटाफट सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you, thank you so much.